दिले के जोती नकर में एक लड़की को छेड़े से रोकने पर मनचलो ने एक यूवक की जम कर पिटाई कर दी है रानी की बात तो ये कि घटना इस तर्पर पुलिस कर्मी फोन पर बात कर रहा था चलकानी से रोकने पर यूवक की पिटाई की पूरी घटना CCTV कैमरे में कैद हो अर्याना की यमना नकर में शराब माफिया ने एक यूवक की बेरहमी से पिटाई कर दी एतना ही नहीं अपना आतंक जमानी के लिए उन्होंने टेरर वीडियो को वाइरल भी कर दिया फिलहाल पुलिस वारूपियों की तलाश कर रही है बताने के शराब माफियाओं के लोगों ने 12 अगस्त को भी एक अन्य यूवक की बेरहमी से पिटाई कर उसका व्तीजियो बनाया था राज़सान के भिलवाडा में एक यूवक को उधार के रुपए मांगना भारी पड़ गया उधार लेने वालों ने यूवक को रुपए देने के बाहाने बुलाया और उसकी जम कर पिटाई कर दी पिटाई कर रुपए के मार्क पीट के दौरान उससे 30,000 रुपए सोने की चेन और अंगूठी भी रूख ली गई फिलहाल वो पीड़ेत अस्पताल में भड़ गी यूपी के मिर्जापुर में बार के बाद मगरमर्च निकलने का सिलसला जारी है कगदर गाउ में मगरमर्च वाहने से हरकंप मच गया वन्विभाग की टीम ने कई घंटे की मशक्तर के बाद मगरमर्च को पकड़ लिया वन्विभागने से सिरसी डैम में छोड़ा है और यहाँ पर मगरमर्च ने गाडी में से की छलांग मार दिया और डैम में कूद किया अब तक इस इलाके में करीब 6 मकरमच पकड़े जा चुके हैं जबलपुर के पनागर गाउं में एक बुसर्ग महिला की मौत के बाद उसके परिवार वालों को उसके दहा संसकार के लिए तराब के बीचों बीच से शव्यात्र निकालने पड़ी तुसर्गाउं के शम्शान घार तक जाने के लिए एक ही रास्ता है और आरोप है कि उस रास्ते की जमीन पर गाउं के एक दबंग ने कबजा कर लिया है जो किसी भी गाउवाले को इस रास्ते से जाने नहीं देता राजिस्तान के जालोर में बाड़ की वज़े से हालात बेकाबू हो गए है यहाँ शवो का अंतिम संसकार करना काफी मुश्किल हो रहा है अहो तहसर के कव flatsणा गाउं में एक महिला की अर्थी कंदे पानी में से ले जानी पड़ी लोगोंने काफी मुश्किल से अर्थी को पानी में से बहने से रोकड़ा पुरिशा के बाला सोर में अस्पताल वालों की शव वाहन देने से इंकार किया जिसके बाद एक महिला के म्रशडीर की हड्डिया तोड़ी गए और शव को गठ्वी बनाकर बास के डंडो के सहारे स्टेशन पहुचाए गया मद्रप्रदेश के खरणवा में दो बाइक सापस में टकरा गई हासा इतना भयानाख था कि एक बाइक में आग लग गई और बाइक सवार आग की चपेट में आ गया उसे गंबीर हालत में स्पताल में भड़ती कराए गया कश्मीर की मुख्य मंत्री महभूबा मुफ्ती दिली पहुची हुई है उमीद है कि आज वो पीए मोदी से मुलाकात कर कश्मीर के हालाद पर चर्चा करेंगी बीजेपी श्रासेद मुख्य मंत्री की आज दिली में बैठक होगी स्टिंग और परेशन में फसे आमाद्री पार्टी के नेता सुच्रा सिंग छोटे फिर से परटी पर टिकेट बेशने का रूप लगा है सुच्रा सिंग ने अपने ख toreफ पैसी की सौदै बाजी के स्टिंग को एक साशुष बताया सुचा सिंग ने मनीश से सोधिया को फरजी सिंग के लिए जिमिदा ठहराया है इसके बाद आमापी पार्टी रे सुचा सिंग को संयो जगपत से हटा दिया है प्रदेश यात्रा शुरू की है पहले चरण की शुरूआत गुरकपुर से हुई इस मौके पर राज पपर ने कहा कि पूरा पूरवान चल बार से ग्रस है जनता परेशान है और सरकार सोई हुई है विजेपी सांसद विरेन सिंग मस्त ने अमेरिका के वीजा के लिए अपलाई किया लेकिन वीजा आवेदन के दौरान फोटो की चमाने के दौरान पगड़े उतार में से उन्होंने मना कर दिया इसी वज़ा से विरेन सिंग को अमेरिका यात्रा अपनी रध करनी पड़िया वो संसद और विदेश मंत्राले में इसकी संसद में शिकायत करेंगे प्रधान मोदी नरेंदर मोदी ने कहा है कि देश में तेजी से परिवर्तन लाने के लिए कानूनों में बदलाव और अनावश्यक और अप्चारिकताओं को खत्म करना जरूरी है दिल्ली में नीतिय आयो कि उससे आयोजेत भारत परिवर्तन रिश्यक के कारक्रम में उन्होंने ये बात कही थी प्रिवर्तन मोदी ने कहा कि अगर भारत को परिवर्तन की चुनोतियों से निपटना है तो रती रती आगे बढ़ना होगा और जरूरत है कायक कल्प की इस मौके पर शोताओं में पियम मोदी का लगभा पूरा मंत्री मंदल मौचूद था यूपी बिहार के बाद अब बंगाल में भी बार का कहर बरस रहा है मिट्टिक के कटाओ से 20,000 से ज़्यादा लोग बार से प्रभावित हो चुके है इस बीच माल्दा में पानी की तेजधार में एक बच्चा वह गया जबकि कई गाओं पानी में टूप चुके बिहार के भागलपुर में बार पीडितों ने सुल्तान गंज अकबर नगर स्टेशन पर जम कर नामा किया उन्होंने अमरनाथ यात्र एक्सप्रेस और साहिब गंज इंटर सिटी एक्सप्रेस को रोग दिया बार पीडितों का कहना था कि राहत के नाम पर जंता को गुमरा किया जा रहा है और वो पिछे कई दिनों से राहत सामगरी का सेफ इंतिजार कर रहे है दिहार में बार को लेकर मुखी मंतर इंटीश को माने अलान किया है राहर शिवर में बच्चे जन्म लेने पर धन राशी दी जाएगी शिवर में लड़की का जन्म होने पर 15,000 रुपे मिलेंगे गंगोत्री घाठी में भारी बारिश के बाद बादल फटने से गंगोत्री हाईवे क के स्तानों पर बुरी तरह से बादित हो गया इसकी वज़े से लोटने वाले पर टॉक औशड धालू रास्ते में फस गए है यूपी के मिर्ज़ापूर में नेशनल हाईवे शेतर पर नाव चल रही है लगातार बांद का पानी छोड़े जाने की वज़े से गंगा नदी ने बेहत खतरनाक रूप एक तयार कर लिया है कहीं भी आने जाने के लिए अब लोगों को सिर्फ नाव का ही सहारा बचाए बांद की वज़े से ग्रामीडो को नाव का सहारा लेना पढ़ रहा है कई जगे तो आलब ये हैं कि गाउं से लोग पलायन करने के लिए मजबूर है राजिस्तान के सवाई माधोपुर में दो यूवक पानी में बह गए दरसल गांगापुर सिटी के मोती सागरबान की तेज बहाफ में दोनों फस गए थे गाउंवालों ने दोनों को बहता देख फॉरण दोनों कर रिस्क्यू किया बार और बारिश की वज़े से बिहार में चौदा और लोगों की मौत हो चुकी है वही मांचन में पांच की मौत हुई दरसल अफसरों ने बार प्रभावी तिलाकी में राम विलास को अंदर तक जाने से रोख दिया अफसरों पर नाराज होते हुए पासवान ने कहा कि प्रुशासन ने अपनी नाकामी छिपाने के लिए यह हरकत किये अफसरों पासवान बेहार के उप मुख्य मंत्री तेजस्वी यादों के एक श्रेतर में बार पीडितों से मिलने पहुचे थे परिदाबाद में रहने वाली एयर इंडिया की एयर होस्टस शाकंबरी जिटसी की सरकाथ से में दिली में मौत हो गई जिसके बाद से शाकंबरी के घर मातं है बताया जा रहा है कि शाकंबरी एयर इंडिया के काप्ट से सुबह घर से रवाना हुई थी लेकिन रास्ते में गाड़ी दुखटना ग्रस्त हो गई इलाज के दौरा शाकंबरी की वाट हो गई जिपी के बाद हमें बाड के बाद रहसी में बिमारी के बाद 6 लोगों की मौत हो गई और 80 लोग बिमार बताये जा रहे है जमालपुर गाओं में फैली इस बिमारी को देखते हैं इस पास में भाग की अब नीन तूटी है इस्पताल में अपीड़तों के लिए अलग से वाट बनाये गया है और बिमारी के बारे में जाच की जा रहे है जमारत ने पाकिसान से डॉन दाउद इब्राहिम को सौपने की फिर से मांग उठाई है इमांग उएन की तरफ से पाकिसान में दाउद के पतों की पुश्ची करने के बाद की गई वोवे हाई कोट ने अतिहासिक फैसला सुनाते हुए महिलाओं को हाजी अली दरगा में मजार के भीते सक जाने के अनुमती दे दी है कोट ने अपने फैसले में एक कड़ा फंदेश लेते हुए का कि लिंक की आधार पर भेधाव वल्लक है इज़र फैसे के बाद हाजी अली के ट्रस्टी ने मामले को सुप्रीम कोट में ले जाने की बात कही है बता दे कि पहले महीलाएं सिर्फ बाहर तक ही हाची अली दरगा पर जा पाती थी बिहार के विश्यस निगरानी इकाई ने पटना में नगर विकास और आवास विभाग के असिस्टेंट इंजिनियर कामिश्वर प्रसाथ सिंग के घर छापेमारी करकरों के समपती बरामत की इन अगस को हुई इस कारवाई के वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि लाखों रुपे नगत के अलावा बैंक के लॉकर में सोने की इटे और सोने और चांदी के गहने भी रखे हुए हैं इफको के रेट इंट्रेस्ट घोटाले में दोशेट हराए गए हर्यारा के पूर विधासा बहादेक्ष्ट सफ्वीर काधियान को दिली की करकर डूमा को उटने साथ साल की सज़ा सुनाई हैं साथी पचास लाग कर जुर्माना भी लगाया है इफको रेट इंट्रेस्ट घोटाले में तीन और आरोपियों को साथ साल की सज़ा और पचास लाग जुर्मानी की सज़ा सुनाई गई है विपी के वायराइच में जमीन विवात के चलते पुलिस वालों ने पती पत्मी को जम कर पीटा फिलहाल एसपी ने चौकी इंचार्ज को निलंबित कर दिया मंद्रदेश के रतलाम से पुलिस ने 31 लाख रुपए की अवई शराब जब्त की है फलो के पेटी में चुपा कर पंजाब के लुध्यान से पुने ले जाए जा रहे थी हर्याना के करनाल में एक बुजर्ग ने ट्रेन के आगे कूट कर जाने लिए मरता के पास से एक सुसाइट नोट भी मिला है जिसमें उसने चार लोकों को अपनी मौत का जिम्मेदार बताया है माराश के नासिक में आल्चुरी सेंटर में फरजी दस्तावीजों के आधार पर प्रविश लेने वाले चार सैनिकों को गिरफ़तार किया गया है ये सब ही राजपुताना राइफल्स के सफाई है पुरुग्रा में पुलिस ने रात को आपरेशन रोमियो चलाया पुलिस ने ज़ौरान शराप पी कर लर्कियों पर कॉमेंट करने वाले पचास मंचलों को पकड़ाया है पुमबई की बोरीवली में एक महिला से किड्नी के बदले लाख रुपए का लाजश देकर 44,000 रुपए ठगने का मामला सामने आया है पुलिस मामले की जाशकर आरूपी की तलाश कर रही है दिली से सठे ग्रेटेनोईडा में जनमाशमी के लिए जलूस में गुलाल उडाने को लेकर दो गुटों में विवाद हो गया दोनों गुटों के बीच विवाद में दो महिलाओं की मौत हो गई और कई लोग खायती हफते बर दोनों बच्चियां एक अंधेरे बंद कमरे में भू की प्यासी पड़ी रही जब वहां से बद्बू पहलने लगी तो पड़ोसियों को पता चला यूटी की फिरोजाबाद में द्योग पती अतुल मित्टि के बीचे आधीत की हत्या की आरोप में तीन यूगों को गिरफतार किया गया है पुलिस मताबिं ये तीनों आधित की दोस्त है फदा देकी आधित की आधित का शब नहर में तेरता हुए मिला था अपने स्टाफ और बाउंसर्स को लगाया तो बैंक की टीम ने पुलिस बलको मौके पर बुला लिया बतादे की होटेल ने कई बैंकों से करीब 130 करोड रुपए का कर्से ले रखा है युपिकी का नौज में 30 बारिश के चलती ट्रॉक और निजी बस की धीश और टकर हो गई हाथसे में चार की मौत होगी जब की आठ गंभी रुप से घाई जारखन की राश्तानी राची में दो ट्रॉकों की आपस में टकर हो गई ये बाग कई लोगों को घाल कर चुका है वेटेनोडा की सूरज पुर्थाने में डलेती युवक की मौत के बाद परीचनों ने शफ को रखकर प्रदर्शन किया और जाम रखा दिया परीचनों का दबंगों पर युवक की ख़त्या का रूप है प्युपी के बरीली में बच्चों के सामने उनकी मां से ग्यांग रिप का मामला सामने आया रोपियों ने महिला को उसके पती के घाल होने की जूटी ही सूशना दी जिससे घबरा कर महिला उनके साथ चल पड़ी रास्ते में पहले से मौजूद दो शक्स ने महिला के दोनों बच्चों को दबोच लिया और चार बतमाशों में से तीन ने उसके साथ में रेप किया रेप की बाद उन्होंने महिला के जेवर्दी लूट लिये रेणा के सोनीपत में एक नाले में दस साल के बच्चे का शौब बिला है शौब पर कपड़े नहीं है और चोट के मिशान मिले यूपी के गोरकपुर में शौट सर्किट की वज़र से चपल फाक्टरी के गोदाम में भयंकर आग लग गई दमकल गाडियों को आग पर काबू पाने में कई घंटे मशकत करनी पड़े यूपी के देवरिया में जनमाश्वमी की यार में पुलिस वाले और क्रिस्टरा की लड़कियों के साथ ठुंके लगाते देखे वीज़ो सामने आने के बाद आनेदार समेट तीन पुलिस वालों को सस्पेंड कर गया यूपी के अली गड़ में बीजेपी नेता के बेटे ने फासी लगा कर खुदकुशी कर लिए बताया जा रहे कि उसका कुछ लोगों से छक्राफ हुआ था अब नेता शाहित कपूर और मीरा राजपूत के घर नमी परी आई है मीरा राजपूत ने मुंबाई के हिंदुजा अस्पताल में बेटी को जन दिया तो इस शेटी की फिल्म गोलमाल 4 के लिए आजए दीवगन के साथ शदा कपूर को फाइनल किया गया है शदा से पहले करीना कपूर को फाइनल किया गया था लेकिन प्रेक्नेंट होने की वज़े से करीना को ये फिल्म छोड़ने पड़े सनी देओल इन दिनों अपने भाई बॉबी देओल के करियर को चमकाने में लगे हुए है बॉबी देओल के साथ सनी एक फिल्म बना रहे है जिसका नाम होगा पोस्ट रबॉर्ड तन्बीर के एक नूडल ब्रांड के नए विग्यापन के खरीमत है तकरीबन 75 करोड इस विग्यापन को बनाया है रोही श्यच्टिवर्ड निपाल में खाई में बस गिरने से 30 लोगों की मौत होगे मनेवालों में बिहार के चार मृत्यकी की परिवार के है फ्रांस की उचितम अदालत ने एक तटिये शेहर में मुस्लिम महिलाओं के पूरे शडीर ढखने वाले सूइमिन सूप यानि बुर्कनी पहनने पर लगी रोग को खारिश कर दिया है अदालत ने रोग को विक्तिगर्द, आजादी और विचारों की सुतंतिता के खलाफ माना तुर्की की इड़क्षन पूर्वे हिस्से में एक पुलिस भावन के बाहर हुए कार्बं ब्लास्ट में ग्यारत तुर्क पुलिस अदिकारियों की मौत हो गए रोग के बातालीस लोग सकती इनके उतरे इलाके चाइंगिंग में पहारों पर अचानक से आख लग गई हवा के तेज बाहव से कुछी समय में आग काफी बड़ एक शेत्र में फैल गई अमेरिका की फ्लोरीडर शेहर में भारत वेस्ट इंडीस के बीस दो मैचों की टी ट्वंटी सिरीज का पहला मैच आज खिला जाएगा भारती समय की मताबिक शाम सारे साथ बज़े शुरू होगा मैच इंडिया ग्रीन को 219 रनों से माद दी हैं इंडिया रेट में मिले 497 रनों के विश्चाल लक्ष का पीछा करते हुए इंडिया ग्रीन की टीम सिर्फ 277 रनों पर all आउट हो गई न्यूजिलेंड और दक्षों अफ्रीका के 20 सीरीज का आखरी और दूसरा टेस मैच आज से सेंशुयन में शुरू होगा ये मैच भारती समय सार दोपैट देड़ बज़े से शुदू होगा इंग्लेंड और पाकिसान के बीच पांच मैचों की सीरीज का दूसरा वन डे आज लॉट्स के मैदान पर खेला जाएगा बताते कि पहले मैच में जीत हासल करने के बाद मेजबान इंग्लेंड एक शुनिस से आके है